नमो narayan जी, नमो narayan जी, नमो narayan जी। मैं आपका मित्र narayan आचार्य चंडीगढ़ से। मित्रों, बात कर रहे हैं आज वास्तु के ऊपर, कौन सी दिशा अच्छी है पढ़ने के लिए, उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी बार बार कंफ्यूज होते हैं, जिनको बार बार पढ़ने के बाद याद नहीं होते, आंसर याद नहीं होते, क्वेश्चन याद नहीं होते, जिनकी पढ़ाई में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहती है। मैं बात कर रहा हूं उन लोगों के लिए कि दिशाओं का क्या महत्व है। अगर आप सिंपली ले लीजिए, ईस्ट में अगर आप फेस करके पढ़ते हैं तो आपकी सोशल एक्टिविटी ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। आप दोस्तों में, सोशल लाइफ में, सोशल एक्टिविटीज में आपके ज्यादा आपके विचार मिलने लग जाएंगे और आप सोशल में ज्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको याद हो जाए रट्टाफिकेशन, जो +2 से नीचे के जो स्टूडेंट है, +1 +2 तक के जो बच्चे हैं, जो 10th से नीचे वाले खास करके स्टूडेंट हैं, जिनको रट्टा मारना है, जिनको याद करना है, वो लोग क्या करेंगे, वेस्ट की तरफ और नॉर्थ वेस्ट की तरफ भी आप पढ़ाई कर सकते हैं। स्पेशली वेस्ट की तरफ बहुत अच्छा है। आपको चाहिए कि अगर आप कोई प्रोफेशनल एजुकेशन ले रहे हैं, आपको नॉर्थ की तरफ जो फाइनेंस MBA कर रहे हैं, मैनेजमेंट की स्टडी कर रहे हैं, वाणिज्य की एजुकेशन ले रहे हैं, जिनको व्यापारिक एजुकेशन लेनी है, वो व्यक्ति नॉर्थ की तरफ यानी बुध की दिशा में अपना फेस करके पढ़ेंगे तो उन्हें बहुत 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 ज्यादा लाभ मिलेगा। मित्रों, बात कर रहा हूं जो लोग देखिए अगर साउथ ईस्ट की तरफ अगर फाइनेंस के लिए सबसे अच्छी, जो फाइनेंस की एजुकेशन लेना चाहते हैं, स्पेशली कोई कैश की, कोई जिसके अंदर कैश फ्लो ज्यादा हो, ऐसा कोई एजुकेशन, तो आप साउथ ईस्ट की तरफ अपना फेस करके पढ़ेंगे तो आपको फाइनेंस की एजुकेशन में बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। टेक्निकल एजुकेशन, आपको कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, टेक्निकल कोई भी एजुकेशन अगर है तो आप वेस्ट फेसिंग होकर पढ़ाई कीजिए, आपको इतना ज्यादा लाभ मिलेगा, इतना ज्यादा लाभ मिलेगा, आप सोच नहीं सकते। साउथ में अगर आप फेस करके पढ़ाई करते हैं तो आपको फेम के लिए बहुत अच्छी है। फेम, जिस एजुकेशन, ऐसी कोई एजुकेशन जो मीडिया से रिलेटेड हो, ऐसी कोई भी एजुकेशन जिसमें आपको फेम चाहिए, पॉलिटिक्स की एजुकेशन हो, उसमें आपको साउथ फेसिंग होकर पढ़ना चाहिए, आपको बहुत ज्यादा लाभ की प्राप्ति होगी। मैं मित्रों बात कर रहा हूं, अगर आप साउथ साउथ वेस्ट की तरफ अगर मुंह करके पढ़ते हैं तो आपका ध्यान जाएगा दोस्त मित्रत्व में, ज्यादा गर्लफ्रेंड बनाने में, बॉयफ्रेंड बनाने में, उन सब ध्यान हटेगा, डिस्ट्रैक्शन की तरफ जाएगा आपका माइंड। कहीं ना कहीं अगर आप मेडिटेशन चाहते हैं, कंसंट्रेशन विशेष चाहते हैं, तो आपको स्पेशली नॉर्थ ईस्ट में, ईशान कोण में मेडिटेशन की जो दिशा है, बृहस्पति की जो दिशा है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ आप मुख करके पढ़ेंगे तो आपकी कंसंट्रेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। और मेडिटेशन, स्पिरिचुअल, अगर स्पिरिचुअल धार्मिकता से, धर्म से, स्पिरिचुअलिज्म से अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो नॉर्थ ईस्ट की तरफ मुंह करके पढ़ाई करना शुरू कीजिए, बहुत अच्छा है। हाँ, साउथ वेस्ट में स्किल, अगर आप अपना स्किल बड़ा करना चाहते हैं तो साउथ वेस्ट की तरफ आप अपना फेस करके पढ़े या साउथ वेस्ट कॉर्नर में बैठ के पढ़े, स्किल आपके स्ट्रांग हो जाएंगे, स्किल्स में बहुत ज्यादा आपको फायदा मिलेगा। दोस्तों, बात कर रहे हैं, अगर आप कोई विशेष कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, कोई आईएएस आईपीएस की तैयारी कर रहे हैं, कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो तैयार हो जाइए। घर के ईस्ट में या घर के वेस्ट में आपने बैठ करके पढ़ना है, कोई बिल्कुल नेगेटिव नहीं सोचना। ये दिशाओं का बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलता है और मैं देखता हूं बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। तो आप मेरे इस वीडियो के माध्यम से अपनी फेवरेट एजुकेशन को फेवरेट डायरेक्शन में बैठ करके या फेवरेट डायरेक्शन की तरफ फेस करके पढ़ना शुरू करेंगे तो 100% लाभ मिलेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। बाकी भगवान विष्णु की इच्छा। narayan भविष्यवाणी में दोस्तों आप सभी का स्वागत है और आप फॉलो करते रहिए पंडित narayan आचार्य चंडीगढ़ को। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए विषय के साथ में। आज्ञा दीजिए पंडित जी को। नमो narayan, नमो narayan जी।